हेलो वेलकम गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू ब्लॉग में। तो गाइज मेरी आज की वीडियो को जो भी पहाड़ के लोग देख रहे हैं, तो चलो उनकी बचपन की यादें ताज़ा कराते हैं आज। तो गाइज ये देखो, कुछ याद आया? तो गाइज ये है Bichhoo, झुंझुना पहाड़ी भाषा में बोलते हैं इसको सिसून। तो ये देखो इसमें कितने बारीक कांटे हैं ये। तो गाइज अगर ये शरीर पर थोड़ा सा भी टच हो गया तो इसके कांटे काफ़ी तेज़ होते हैं, ये जल्दी चुभ जाते हैं शरीर में। अगर ज़्यादा कांटे चुभ गए तो भाई दो दिन तक झनझनाहट रहती थी उस जगह पे। तो पहाड़ का शायद कोई ऐसा बच्चा होगा जिसको ये नहीं लगा होगा बचपन में Bichhoo. तो ये दवा का काम भी करता है और इसकी सब्जी भी बनती है। भाई जो भी पहाड़ी लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं अभी, उनको ये देख के अभी अपना बचपन याद आ रहा होगा। <laughs> तो गाइस ये ख़तरनाक भी है और ठीक भी है <laughs> कुछ हद तक, क्योंकि बचपन में जो, जो बच्चे शैतानियाँ करते थे तो उनको यही लगाया जाता था, फिर दोबारा वो शैतानी नहीं करता था। देख रहे हो कितने बारीक कांटे हैं इस पर। तो गाइस जैसे पैरों पर हल्की फुल्की मोच आ जाती है तो इसको उस जगह पर ज़ोर से मारा जाता है, जिससे कि इसके कांटे वहाँ पर चुभ जाते हैं और सूजन कम हो जाती है, धीरे धीरे मोच सही होने लगती है। तो गाइस एक दवा का और काम आता है, जैसे कहीं पर कट गया, कट लग गया या कहीं से चोट लग गई, खून आ रहा है, तो उस जगह पर इसको, इसके पत्ते पीस के उस घाव पर लगा दो तो घाव भर जाता था धीरे धीरे। तो ऐसे भी दवा का काम आता है। तो गाइस ये शुरू में जब नई नई टहनियाँ देता है तो तब इसकी सब्जी बनती है। इसकी सब्जी होगी और maduowa ki roti, वो पहाड़ों पर काफ़ी पसंद है। कल फिर मिलते हैं ऐसी कुछ बेहतरीन चीज़ लेके पहाड़ों की। मिलते हैं फिर कल, तब तक के लिए बाय बाय।